Hello guys, welcome back to our channel. My name is Sonam Chauhan. तो जिस सीरीज़ का आपको बहुत दिनों से इंतज़ार था, अब वो इंतज़ार आपका ख़त्म हो चुका because of हम लेकर के आए हैं M C Qs based important fifty question, यानी कि पूरी सीरीज़ देखिए हंड्रेड क्वेश्चन की है, बट हमने इसे दो पार्ट में डिवाइड किया है। पहले पचास क्वेश्चन हम इस सीरीज़ में कंप्लीट करेंगे और लास्ट के पचास क्वेश्चन हम दूसरे पार्ट यानी कि पार्ट सेकंड में कंप्लीट करेंगे। पूरी ईमानदारी के साथ हम इसको लेकर के आए हैं और देखो बहुत मेहनत लगती है दैट आप जब दो लैंग्वेज में किसी भी सीरीज़ को तैयार करते हो तो ये इंग्लिश में भी है और हिंदी में भी है, तो साथ साथ ना तो आपको उसमें ट्रांसलेट करने की ज़रूरत है, ना ही आपको अलग से पीपीटी देखने की ज़रूरत है। तो इसी में ही हमने दोनों लैंग्वेज को यूज़ किया है। तो इतनी मेहनत को लेकर के भाई एक लाइक शेयर तो देखो बनता ही है। और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो एटी परसेंट रेशो में आते हैं, जो हमारा जो मटेरियल है, वीडियोस है, वो कंज्यूम करते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते। So please do subscribe and जो भी है यार, इतना अगर आपको थोड़ा भी इससे, इस चैनल से बेनिफिट्स मिलता है, थोड़ा भी आपको इससे फ़ायदा मिलता है, अवेयरनेस मिलती है, कुछ भी नोटिफिकेशन है, आप अपडेट रहते हो, तो उसके लिए एक सब्सक्राइब ज़रूर बनता है। Please do subscribe and bell icon को ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि आने वाले जो भी नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुँचते रहें। तो फटाफट से जो है इस सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन है यहाँ पे देखिए कि किसने कहा कि दे, एक तो आपको समझना है कि बेस्ड एनईपी यानी कि पूरी एनईपी के आधार पर जो नया पेपर पैटर्न है उसके आधार पर सीरीज़ स्टार्ट की गई है। और इस सेकंड सेमेस्टर की पूरी थ्योरी वाली भी पूरी सीरीज़ प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो ये वन टू वन क्वेश्चन आपको तभी क्लियर आउट होंगे जब आप लेक्चर्स यानी कि जो थ्योरी के लेक्चर्स है वो आप अटेंड करोगे। तो दोनों सीरीज आपके लिए इंपॉर्टेंट है, थ्योरी वाली भी और एमसीक्यूज वाली भी। तो चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे कि किसने कहा कि राजनीतिक विज्ञान का शुरू और अंत राज्य में होता है, यानी कि who said that political science begins and end in the state. बहुत ज़्यादा फेमस और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। तो ऑप्शन इसमें डी सही हो जाएगा, यानी कि गवर्नर। गवर्नर एक ऐसे थिंक कर रहे हैं जिन्होंने बोला है कि जो political Science है उसकी शुरुआत और अंत राज्य से ही होती है। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे देखिए कि निम्न में से कौन राजनीतिक विज्ञान को राज्य से संबंधित शास्त्र नहीं मानता है। Who among the following does not consider political science as a science related to the state. तो ऑप्शन यहाँ पे चार है, गैरिस, ईस्टर्न, ब्लंट शली या एक्टन। तो ऑप्शन इसमें बी सही हो जाएगा, यानी कि ईस्टर्न। इसका पूरा नाम है डेविड ईस्टन। तो डेविड ईस्टन का ये स्टेटमेंट है जो कि political Science को स्टेट से रिलेटेड एक शास्त्र मानता ही नहीं है। ठीक है, कि भाई political science as a science related to be state is not. ठीक, तो दूसरा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे कि सीले राजनीतिक विज्ञान को निम्न में से किससे संबंधित शास्त्र नहीं मानता। यहाँ पे सीले की डेफिनेशन पूछी है कि राजनीतिक विज्ञान को निम्नलिखित में से किससे संबंधित शास्त्र नहीं मानता, यानी कि Seeley does not consider political science to be a uh, discipline related to which of the following. तो यहाँ पे ऑप्शन चार है कि राज्य से, व्यक्ति से, सरकार से यानी कि फॉर गवर्नमेंट, या संयुक्त राष्ट्र संघ या यूएनओ से। तो ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा, सरकार से। तो सीले के अकॉर्डिंग वो पॉलिटिकल साइंस को, अ, गवर्नमेंट से रिलेट नहीं मानता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनीतिक विज्ञान राज्य और सरकार दोनों से संबंधित शास्त्र है या परिभाषा किसकी है? Political science is the science related to be both the state and the government whose definition it is this. तो ऑप्शन चार है यहाँ पर, तो ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, गिलक्राइस्ट। देखिए सबसे ज़्यादा ह्यूमैनिटीज़ के जो सब्जेक्ट्स होते हैं, जब इनके एमसीक्यूज बेस्ड जो भी क्वेश्चन आते हैं तो सबसे ज़्यादा या तो डेफिनेशन पूछी जाती है या, या स्टेटमेंट पूछे जाते हैं, ठीक है। तो थोड़ा इसलिए सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपको इसी तरीके के मिलेंगे स्टेटमेंट के। अब आपको चाहे इनको देखना है, समझना है, रट्टा मारना है, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहली बार MCQs based exam paper pattern होने जा रहा है, तो उसी के हिसाब से हमने कुछ जो भी क्वेश्चन है वो, अ, जो चैप्टर है उसी के अंदर से निकालें, तो काफ़ी हद तक ये आपको हेल्प भी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि परंपरागत राजनीतिक विज्ञान की निम्न में से कौन सी एक विशेषता है? Which one of the following is a characteristic of traditional political science? तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, वैज्ञानिकता, तटस्थता, मूल्यपरकता या व्यवहारिकता, यानी कि साइंटिफिसिटी या न्यूट्रलिटी, वैल्यूबिलिटी या प्रैक्टिकलिटी। तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही हो जाएगा, मूल्यपरकता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1948 में यूनेस्को द्वारा बुलाए गए सम्मेलन में राजनीति शास्त्रों को निम्नलिखित में से क्या नाम दिया गया था? Which of the following name was given to political science in the con-, conference called by UNESCO is 1948? तो 1948 में जो भी यूनेस्को में एक सम्मेलन हुआ था तो उसमें पॉलिटिकल साइंस को किस, मतलब एक अन्य नाम क्या दिया गया था? तो यहाँ पर आप देखना ऑप्शन ए सही हो जाएगा, राजनीतिक विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस। तो पहले जो राजनीति शास्त्र जिसको बोला जाता था उसका नाम चेंज हुआ उन्नीस सौ अड़तालीस से 1948 में, कहाँ? यूनेस्को द्वारा बुलाए गए एक सम्मेलन में, जिसके बाद पॉलिटिकल, अ, जो राजनीति शास्त्र है उसका, अ, नाम क्रिएट किया गया राजनीतिक विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस, ठीक है। तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि सिकंदर निम्नलिखित में से किसे अपना गुरु मानता था? Who among the following was the consider by the Alexander as his guru? Sikandar हम भारत के पर्सपेक्टिव से बोलते हैं, बट एटलीस्ट उसका रियल नाम अलेक्जेंडर है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, अरस्तु यानी कि अरिस्टोटल। तो सिकंदर अरिस्टोटल को अपना गुरु मानता है, ठीक, मतलब मानता था, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि राजनीतिक विज्ञान को निम्नलिखित में से किस कारण से राजनीतिक दर्शन नहीं कहा जा सकता या कहा जाता है? Political science is not called political philosophy due to which of the following reason. कौन सा एक रीजन है? इनमें से ऑप्शन आपको चार दिए गए, चार में से एक सही आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, राजनीतिक विज्ञान काल्पनिक यानी कि political science is a fiction. तो इस हिसाब से वो पॉलिटिकल साइंस को पूरी तरीके से पॉलिटिकल फिलोसफी नहीं मानता है, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनीति विज्ञान के विज्ञान होने की बात तो बहुत दूर है, यह तो कलाओं में भी एक पिछड़ी हुई कला है, यानी कि far from being a science a political science it is a background art even among the arts. तो ये किसका स्टेटमेंट है, ये चीज़ें किसने बोली है? ऑप्शन चार है, चार ऑप्शन में अलग अलग थिंकर है, तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, यानी कि बकिल। ठीक है, और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से किस कारण से राजनीतिक विज्ञान को विज्ञान नहीं कहा जाता है, यानी कि political science is not called a science because of which of the following, वो कौन सा एक रीजन है? तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा कि इसमें सर्वमान्य नियमों का अभाव, यानी कि it lakhs universal rule, जो कि एक साइंस के फील्ड में कुछ ऐसे नियम, कुछ रूल रेगुलेशन, हर चीज़ बहुत ही प्रोसेसिंग में होती है, क्रमबद्ध में होती है, बट पॉलिटिकल साइंस में ऐसी चीज़ें देखने को नहीं मिलती है, इसीलिए इसको पूरी तरीके से साइंस नहीं माना जाता है। ये एक आइडियोलॉजी और हर थिंकर्स ने इसको, किसी ने इसको साइंस माना है, किसी ने इसको आर्ट माना है, जस्ट ए डिफिनेशन। ठीक है, नेक्स्ट को, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, परंपरागत राजनीतिक विज्ञान के विषय क्षेत्र के अंतर्गत निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित है? Which of the following is included in the scope of traditional political science. तो ऑप्शन इसमें चारों के चारों ही आपके सही हैं कि राज्य का अध्ययन की study of state, political theories, political institutions, all of these. Option इसका डी सही हो जाएगा, ऑल ऑफ these यानी कि ये सभी। तो जो ट्रेडिशनल पॉलिटिकल साइंस है उसका जो अगर हम बा, बात करते हैं कि इंक्लूडेड the scope, उसका स्कोप इनमें से क्या क्या है, तो स्टडी ऑफ स्टेट को भी इसमें रखा जाता है, थ्योरीज को भी, इंस्टीट्यूशंस को भी, तो इसलिए ऑप्शन का डी सही हो जाएगा ये सभी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि आधुनिक राजनीतिक विज्ञान का उदय कब हुआ माना जाता है, कि when is the rises of modern political science considered. तो ऑप्शन यहाँ पर इसका डी सही हो जाएगा, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में। तो जो मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस है उसको राइजेस यानी कि उसका जो उदय हुआ, उसको ग्रोथ मिली, वो कब मिली? आफ्टर सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में। ठीक है, उससे पहले स्थिति बहुत अलग थी और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई, पॉलिटिकल पूरा सिस्टम चेंज हुआ कंट्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि आधुनिक राजनीतिक विज्ञान का समर्थक किसे माना जाता है। अब ये क्वेश्चंस थोड़ा सा भाई टाइपिंग मिस्टेक होगी क्योंकि खुद ही करनी पड़ती है। पचास सौ हंड्रेड क्वेश्चन जब हमने टाइप किया तो उसमें से एक आध क्वेश्चन थोड़ा इधर उधर हो गया, तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको ठीक कर लेना है क्योंकि क्वेश्चन के हिसाब से जो ऑप्शन है वो थोड़े से डिफरेंट है। तो क्वेश्चन एक्यूरेट क्या है कि आधुनिक राजनीतिक विज्ञान का समर्थक किसे माना जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन इसमें सी सही हो जाएगा, डेविड ईस्टन यानी कि ईस्टन, इसका पूरा नाम डेविड ईस्टन है। ठीक है, तो यहाँ पे थोड़ा सा आप देख लेना कि when is is the supporter of political science consider, modern political science sorry. ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स पुस्तक का लेखक निम्नलिखित में से कौन है? Human nature in politics, who is the author of the book. तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा, Graham Wallas. Is a very important question क्योंकि ये आ, बहुत बार रिपीटेड देखा गया है क्वेश्चन, तो ये जो बुक्स है इसको लेकर के क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि यहाँ पर आधुनिक राजनीतिक विज्ञान की निम्न में से कौन सी विशेषता नहीं है। Which of the following is not a characteristic of modern political science. तो आपको बताना है कि जो मॉडर्न पॉलिटिकल साइंस है वो इनमें से कौन सा एक ऐसा फीचर्स उसका नहीं है। यहाँ पे चार है जिनमें से ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा, मूल्यों पर बल, यानी कि emphasis of values. Next question की तरफ देखिए कि राजनीतिक विज्ञान का शक्ति शासन अथवा सत्ता से संबंधित है, यह कथन निम्नलिखित में से किसका है। देखिए स्टेटमेंट है, the power of the political science is related to governance और पावर हुज स्टेटमेंट इन दिस। तो ऑप्शन का सी सही हो जाएगा, रॉबर्ट डैहल। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र में मूल्यों के आधिकारिक वितरण को निम्नलिखित में से कौन सा विद्वान विषय क्षेत्र के अंतर्गत मानता है। यानी कि जो पॉलिटिकल साइंस है वो एक तरीके से ऐसे क्षेत्र उसकी जो वैल्यूज़ है अगर हम उसको उसको डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो वो कौन से विद्वान ने इसके स्कोप के बारे में एक्सप्लेन किया है कि which of the following discipline consider the official distribution of values in the field of political science. तो ऑप्शन का सी सही हो जाएगा, यानी कि ईस्टर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑटगार्ड राजनीतिक विज्ञान में निम्नलिखित में से किसे राजनीतिक विज्ञान के क्षेत्र विषय क्षेत्र के अंतर्गत बताते हैं। In political science which of the following is told under the subject area of political science. तो ऑप्शन का सी सही हो जाएगा, संघर्ष और समस्याओं का, यानी कि study of conflict and problems. Next question है कि राजनीतिक विज्ञान शक्ति के निर्धारण का सह और सहभागिता का अध्ययन है, कथन निम्नलिखित में से किसका है। जो political science is the study of the determination of power and participation, this statement given by which of the following. तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, लॉसवेल और कॉपलन। तो देखिए सबसे ज़्यादा स्टेटमेंट ही पूछे जाते हैं, अगर सहभागिता पार्टिसिपेशन की बात करें तो वो लॉसवेल से रिलेटेड है, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, कैटलिन के अनुसार राजनीतिक विज्ञान का विषय क्षेत्र निम्न में से क्या है। According to the Catlin which of the following is the subject area of political science. तो ऑप्शन इसका बी ए सॉरी ए सही हो जाएगा, शक्ति का अध्ययन, कि स्टडी ऑफ द पावर. इस सीरीज को सबसे अच्छा तरीका यूज़ करने का यही कि इसके आप एक बार देखो, दो बार देखो, तीन बार देखो, तो वो जो क्वेश्चंस होते हैं ना स्टेटमेंट के, वो आपके माइंड में एकदम से मतलब सिलेक्ट हो जाते हैं और जब वो पेपर में आते हैं, एग्जाम में आप देख रहे तो देख रहे होते हो तो उसका आंसर आप बहुत ही आसान तरीके से फिर लगा सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि राजनीतिक विज्ञान में कुछ नया नहीं है, कुछ सत्य नहीं है तथा ऐसा कुछ भी नहीं है जिसका कोई अर्थ हो, यह किसने कहा कि there is a nothing new in political science, nothing true and nothing that makes sense, who said this. तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, एमरसन। ठीक, तो हर एक थिंकर ने देखिए पॉलिटिकल साइंस को अपने अपने तरीके से डिफाइन किया है, तो हम ये भी नहीं कह सकते just a art, just a science, या इसमें बहुत सारी वैल्यूज़ हैं, सबने अपने अपने हिसाब से अपने अपने एक्सप्लेन, अपने अपने जो विचार है वो एक्सप्लेन किए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि राजनीतिक विज्ञान केवल सरकार का अध्ययन है, कथन किसका है कि political science is the study of government only, where is the statement in this. तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, लीकॉक।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन सा विषय मनुष्य की मानसिक क्रिया एवं बाह्य व्यवहारों का अध्ययन करता है। Which of the following subject studies the mental activity and the external behavior of human beings? तो ऑप्शन का सी सही हो जाएगा, मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी। बेसिक सी बात है यार, आप सभी को नॉर्मली ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है पूरी सीरीज का कि अगर हम किसी के मेंटल लेवल को स्टडी करते हैं तो वो साइकोलॉजी में ही किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि समाज विज्ञान शोध परिषद का गठन किस देश में किया गया? In which country in the council of social science research has been formed. Option A सही हो जाएगा, अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि राजनीति विज्ञान इतिहास और राजनीति के बीच में स्थित है, यह कथन किसका है? कि political science is located between history and politics, whose statement it is it is it is. तो ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, ब्राइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस विषय का यथार्थ से अधिक संबंध होता है, आदर्श से नहीं? कि which of the following subject is more concern with the reality that with ideal. तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, मनोविज्ञान की साइकोलॉजी। तो साइकोलॉजी रियलिस्टिक को सपोर्ट करती है, ना कि आदर्शवाद, आइडियलिज्म या इमेजिनेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि अमेरिका संघ और आधुनिक लोकतंत्र नामक ग्रंथों की रचना किसने की? Who compose the book called American Federation and Modern Democracy. तो ऑप्शन इसका बी ए सही हो जाएगा, ब्राइस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि दार्शनिक पद्धति के आधार पर लिखे गए प्रमुख ग्रंथ का नाम है। The name of the main book written on the basis of philosophical method is, option B सही हो जाएगा, प्लेटो की रिपब्लिक यानी कि प्लेटोज रिपब्लिक। तो प्लेटो की जो रिपब्लिक एक ऐसा ग्रंथ है जो पूरी तरीके से जो फिलोसफी मेथड है उसके आधार पर उसको क्रिएट किया गया, उसको लिखा गया है, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना है, प्लेटो का Republic is the right answer. Next question देखते हैं यहाँ पे कि निम्नलिखित में से कौन परंपरागत उपागम नहीं है? Which of the following is not a traditional approach. तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, व्यवहारवाद यानी कि बिहेवियरलिज्म। बाकी सारे जितने भी अप्रोच है सारे के सारे ट्रेडिशनल्स में है। बिकॉज ऑफ अगर आपने थ्योरी वाली क्लास अटेंड की होगी तो डेफिनेटली आप इसका आंसर बड़े आराम से दे सकते हैं। इसमें फिलोसफिकल फिलोसफी अप्रोच हो गया, हिस्टोरिकल अप्रोच हो गया, इंस्टीट्यूशनल अप्रोच हो गया, इंक्लूडेड इकोनॉमिक अप्रोच और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो ट्रेडिशनल अप्रोच में आती हैं, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि व्यवहारवादी आंदोलन कब शुरू माना जाता है? Which is the behaviour behaviouralist movement considered to have started. तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में, after the second world war, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तर व्यवहारवाद का समर्थक निम्न में से कौन है? Who among the following is a supporter of the post pragmatism या पोस्ट बिहेवियरलिज्म। देखिए दो वर्ड आप यूज कर सकते हो, प्रैग्मेटिज्म भी यूज कर किया जा सकता है, बिहेवियरलिज्म भी यूज किया जा सकता है। तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, ईस्टर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ह्यूमन नेचर इन पॉलिटिक्स के रचनाकार निम्नलिखित में से कौन से हैं? Who among following the author of human nature in politics. दोबारा ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है because of is a very important. तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ग्राहम वालस। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओडगार्ड राजनीति विज्ञान का निम्न में से कौन सा विशेष विषय क्षेत्र बताते हैं कि which one of the following subject area of political science is describe by Odgaard.
तो आंसर इसका बी हो जाएगा, यानी कि राइट आंसर है बी, राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन, यानी कि स्टडी ऑफ पॉलिटिकल सिस्टम। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, उत्तर व्यवहारवाद निम्न में से किस पर बल देता है? Post behaviourism emphasis of on which of the following. तो ऑप्शन का सी सही हो जाएगा, उपादेयता एवं कृति दोनों पर, यानी कि on both merits and deed. Next question देखते हैं कि अस्पष्ट होने से गलत होना अच्छा है या धारणा निम्नलिखित में से किसकी है? The believes that it is a better to be wrong than to be under belong to. तो ऑप्शन इसका बी सही होगा, व्यवहारवादियों की, यानी कि ऑफ प्रैग्मेटिस्ट, यानी कि बिहेवियरलिज्म। जो बिहेवियरलिस्टिक होते हैं वो यही मानते हैं कि अस्पष्ट यानी कि अन, अगर आप क्लैरिफाई नहीं हो, आप किसी चीज़ को लेकर के क्लियर नहीं हो, तो उसको लेकर के आपको गलत भी नहीं बोलना चाहिए, ठीक है। तो व्यवहारवादियों की ये स्टेटमेंट है, ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि राज्य की सर्वोत्तम परिभाषा किस विद्वान द्वारा की गई है? Which scholar has given the best definition of the state. तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा, गवर्नर की, जो कि हम स्टार्टिंग में पढ़ ही चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरकार किसका आवश्यक तत्व है? Government is an essential elements of, option C सही हो जाएगा, राज्य का, यानी कि ऑफ स्टेट। तो अगर स्टेट एंड इट्स एलिमेंट्स वाला चैप्टर आपने कवर किया है, आपने वो थ्योरी वाला हमारा लेक्चर्स अटेंड किया है, तो डेफिनेटली बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा सिंपल क्वेश्चन है। स्टेट एंड इट एलिमेंट्स, वो चार ऑप्शन, वो सॉरी वो चार एलिमेंट्स जिनसे राज्य क्रिएट किया जाता है, बेसिक सी बात है, और उनमें से एक भी अगर हटा दो तो राज्य को हम नहीं बना पाते। तो एक तो राज्य, एक तो सरकार हो ही गई जो, जो कि क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है, बाकी तीन नीचे कमेंट सेक्शन में आपको बताने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेटो के अनुसार राज्य की जनसंख्या कितनी होनी चाहिए? According to the Plato who should be the population of the state. तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा 5040, यानी कि 5040। तो ये प्लेटो के अकॉर्डिंग है कि एक परफेक्ट वेलफेयर स्टेट में जो पॉपुलेशन का जो रेशो है वो 5040 होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य का विशिष्ट तत्व कौन सा है जो उसे दूसरे अन्य संगठनों से बिल्कुल अलग करता है, यानी कि what is the special elements of the state which is separate it from other organisations. तो वो सबसे अलग कौन सा है? सोवरेनिटी, यानी कि संप्रभुता। ये राज्य का एक ऐसा एलिमेंट्स है जो राज्य को बाकी सब अगर हम कंपेयर करते हैं तो वो उसको बहुत ज़्यादा स्पेशलाइजेशन प्रोवाइड कराता है, उसको बिल्कुल अलग करता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य है? Which of the following is the state. काफ़ी सिंपल और आसान क्वेश्चन है, बट अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग नहीं लगाओगे तो बिल्कुल गलत कर बैठोगे। और ज़्यादातर क्वेश्चंस आप देंगे क्या, राजस्थान को मान लेंगे राज्य, क्योंकि नॉर्मली हम लैंग्वेज में राज्य किसको बोलते हैं भाई, यूपी, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ये सब राज्य नहीं। पॉलिटिकल लैंग्वेज के अकॉर्डिंग ये सब प्रोविंस है, ये सब क्या है, प्रांत है। राज्य क्या है, राज्य पूरे स्टेट के लिए यूज़ किया जाता है। तो बेसिक सी बात है, ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा, नेपाल। राज्य का मतलब होता है पूरे देश से, और इसमें से बाकी जो ऑप्शन है वो देश से संबंधित है ही नहीं है। राजस्थान की बात करें जस्ट ए प्रोविंस, संयुक्त राष्ट्र संघ जस्ट ए ऑर्गेनाइजेशन, राष्ट्रमंडल, कॉमनवेल्थ तो बिल्कुल भी अलग है इसके, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि आधुनिक युग में सर्वप्रथम राज्य शब्द का प्रयोग करने वाला विद्वान था। The scholar who use the word state for the first time in the modern era was, तो कौन था वो? मैकियावेली। ऑप्शन का डी सही हो जाएगा, मैकियावेली। मैकियावेली को आधुनिक युग का शिशु भी बोला जाता है, जिन्होंने सबसे पहले राज्य, ये जो वर्ड है राज्य, स्टेट, इस शब्द को यूज किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि राज्य की उत्पत्ति का सबसे प्राचीन सिद्धांत कौन सा है? Which is the oldest theory of the origin of the state? तो सिद्धांत यानी कि डिवाइन थ्योरी। अब डिवाइन थ्योरी के बारे में आप तभी पता लगा पाओगे जब आपने इसकी कॉन्सेप्ट पढ़े होंगे, जब आपने इसका लेक्चर्स, थ्योरी का लेक्चर्स अटेंड किया होगा। फिर भी अगर मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा, आ, बेसिक सा बता दूँ तो देवी सिद्धांत का मान, देवी सिद्धांत को सपोर्ट करने वाले जितने भी थिंकर्स, जितने भी सपोर्टर्स रहे, उनका मानना है कि भाई जो स्टेट है वो गॉड गिफ्ट है, आपको बना बनाया मिलेगा, बस आपको वहाँ पे रहना था। ठीक है, जो उसमें राजा है वो, आ, गॉड का प्रतिनिधि, गॉड का रिप्रेजेंट है, तो उसकी हर एक बात मानना यानी कि भगवान की बात मानना, कुछ इस तरीके की वहाँ पे धारणाएं होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि सामाजिक समझौता सिद्धांत के समर्थक कौन कौन थे? Who were the supporters of the theory of social contract? Option का ए सही हो जाएगा, होब्स, लॉक, रूसो, जिसकी वजह से सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को जाना जाता है। ठीक है, और सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी को जब हम पढ़ते हैं तो इन्हीं तीनों के बारे में पढ़ना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट, अ, जो बुक्स है उसका लेखक कौन है, यानी कि who is the author of the books in social contract? Option C सही हो जाएगा, रूसो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा ईश्वरीय शक्ति का प्रत्यक्ष स्वराज्य है, शासक की सत्ता का विरोध करना पाप है और उसका प्रतिपादक कौन है? The king is a direct self rule of the divine power, it is a sin of opposite government power, who is exponent of this? Option C सही हो जाएगा, रॉबर्ट प्रेमर। तो ये एक स्टेटमेंट है और स्टेटमेंट सबसे ज़्यादा ह्यूमैनिटीज़ के सब्जेक्ट्स में आपसे पूछे जाते हैं, तो आपको थोड़ा सा ध्यान करके इन चीज़ें देख लेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा और ईश्वर में इतनी समानता है कि यह कहना ठीक है कि राजा ईश्वर है या कथन किसका है? There is so much similarities between the king and divine that is a right to say that is the king is a god. Who is a statement in this? तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा, जेम्स प्रथम, यानी कि जेम्स फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्य की उत्पत्ति का सही व्याख्या किस सिद्धांत के द्वारा की गई है? By which theory of the origin of the state has been correctly explained? Option D सही हो जाएगा, ऐतिहासिक या विकासवादी सिद्धांत, यानी कि हिस्टोरिकल और एवोल्यूशनरी या डेवलपमेंट थ्योरीज। तो ऐतिहासिक और विकासवादी सिद्धांत जस्ट ए, अगर हम इसके बारे में बात करते हैं, इसके बारे में आप पढ़ते हो तो राज्य की उत्पत्ति की सही तरीके से एक्सप्लेन करता है कि हिस्टोरिकल बैकग्राउंड कैसा है और उसको डेवलप कैसे किया गया, क्रिएट कैसे किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लोक कल्याणकारी राज्य वह राज्य है जो अपने नागरिकों के लिए सामाजिक सेवाएं प्रदान करता है और यह कथन निम्नलिखित में से किसका है? The public welfare state is the state which provide social service for the citizen, which of the following has said it? Option D सही हो जाएगा, कांट।
ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाजवादी राज्य को निम्न में से किस रूप में समझते हैं? In which of the following from do socialist state understand? Option D सही हो जाएगा कि राज्य एक अच्छी संस्था है, the state is a good institution. तो जो सोशलिस्ट हैं वो राज्य को एक अच्छी संस्था मानते हैं, जो सोशलिस्ट नहीं है, जो कैपिटलिस्ट है, यूँ कहिए कि जो कम्युनिस्ट है वो कभी भी राज्यों को एक आवश्यक संस्था नहीं मानते, बल्कि उनके अनुसार राज्य का आवश्यक बुराई होता है। इंडिविजुअलिस्ट, जो इंडिविजुअलिस्टिक होते हैं, व्यक्तिवादी होते हैं, वो भी एक राज्य का आवश्यक बुराई मानते हैं। ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो है डी, यानी कि राज्य एक अच्छी संस्था है। किसके अकॉर्डिंग? समाजवादी राज्य के अकॉर्डिंग। तो लास्ट क्वेश्चन है क्योंकि समाज संघीय है इसलिए सत्ता भी संघीय चाहिए, या किसने कहा था? Because the society is a federal, that is a why the government should also be federal. Who said is a statement? Option इसका ए सही हो जाएगा, मैकाइवर। ठीक, तो I hope से ये 50 क्वेश्चन आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आपके इंटरनल स्पेस पे आ रहे हैं या फिर आपके एक्सटर्नल, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर आपका सेम सिलेबस है एनईपी के अकॉर्डिंग, बहुत सारी चीज़ें आपकी क्लियर आउट होगी। तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आप कौन सी यूनिवर्सिटी से, आप कहाँ से इसको अटेंड कर रहे हैं, और बाकी जो भी अगर प्रॉब्लम्स है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।
So.
Do like share and subscribe, bell icon को प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में नेक्स्ट 50 क्वेश्चन के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।